Hello students, welcome back to Pradeep Giri Commerce Academy. See, आज जो हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम देखने वाले हैं वो बीआरएस का प्रॉब्लम देखने वाले हैं। बीआरएस के लिए एक परसेप्शन है कि बीआरएस डिफिकल्ट है, हार्ड है एंड uh, बहुत सारे कॉलेजेस में तो मतलब बीआरएस को स्किप किया जाता है, बट ये जो टॉपिक है ये बहुत इंटरेस्टिंग है एंड आपके आगे के स्टडीज़ के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सी बीआरएस BANK RECONCILIATION STATEMENT, अभी टू कॉलम कैश बुक जो हमने पढ़ा है तो उसमें टू कॉलम कैश बुक में एक बैंक कॉलम होता है जो हम मेंटेन करते हैं, हम मतलब एज अ बिजनेसमैन हम मेंटेन करते हैं, एंड सेम अकाउंट को आपका बैंक, बैंक जो थर्ड पार्टी है वो मेंटेन करता है। तो बैंक जो है वो पासबुक बनाता है, पासबुक मेंटेन करता है एंड जो हम है वो कैश बुक मेंटेन करते हैं। तो बेसिकली जो हमारा बैंक में जो अकाउंट है उसी को हम क्या कर रहे हैं, उसी को हम कैश बुक में मेंटेन कर रहे हैं। तो प्रैक्टिकली दोनों का जो बैलेंस है वो सेम होना चाहिए। बट समटाइम्स होता क्या है, पासबुक का बैलेंस जो है वो पासबुक के बैलेंस में कैशबुक के बैलेंस में डिफरेंस होता है, डिफरेंस होता है जो हमने डिस्कस किया है बिकॉज ऑफ टाइम डिफरेंस या तो ओमिशन एंड एरर की वजह से, टाइम डिफरेंस की वजह से या तो ओमिशन एंड एरर की वजह से। तो ये डिफरेंसेस की वजह से पासबुक का बैलेंस जो है कैशबुक के बैलेंस से मैच नहीं होता है। तो हम ये BANK RECONCILIATION STATEMENT बनाते हैं ताकि वो डिफरेंसेस को हम देख सके एंड uh, वो डिफरेंसेस को हम uh, देख सके कि डिफरेंसेस जो है uh, वो किन रीजन की वजह से आया है। तो यहाँ पे देखो, जब भी आप बीआरएस स्टेटमेंट आप बनाओगे तो हमेशा बीआरएस स्टेटमेंट जो है इधर it will start with passbook balance और it will start with cash book balance, या तो ओवरड्राफ्ट के सम्स भी हो सकते हैं। तो अगर जब आपका बीआरएस जो है पासबुक बैलेंस से जब स्टार्ट होता है, जब बीआरएस जो है पासबुक बैलेंस से स्टार्ट होता है तो it is going to end with cash book balance. मतलब पासबुक बैलेंस से स्टार्ट हुआ है तो वो एंड किससे होगा, कैश बुक बैलेंस से होगा। ये first thing, is it very clear? जितने भी सम, प्रैक्टिकली सम हम सॉल्व करेंगे उसमें हर बार मैं आपको रिमाइंड कराऊंगी कि जब बीआरएस जो है एज पर पासबुक बैलेंस शुरू होता है तो वो एंड कैसे होगा, कैश बुक बैलेंस से स्टार्ट होगा। सेकेंड चीज आपको देखना है कि अगर बीआरएस जो है पासबुक बैलेंस से शुरू हुआ है, बीआरएस जो है पासबुक बैलेंस से शुरू हुआ है, तो अदर बुक क्या है, अदर बुक हमारा जो है वो कैश बुक है। ओके, बीआरएस जो है अगर पासबुक बैलेंस से स्टार्ट हुआ है, balance as per passbook, then हम it will end with cash book balance. Okay, तो पासबुक बैलेंस से जब स्टार्ट हुआ है तो अदर बुक कौन सी है, अदर बुक है कैश बुक। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो चीजें अदर बुक के बैलेंस को इंक्रीज कर रही है उसे हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। जो कैश बुक के बैलेंस को बढ़ा हुआ दिखाएगा उसे हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। एंड जिसके वजह से कैश बुक का बैलेंस जो है वो कम दिखेगा उसे हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे।
Is it very clear? See, balance as per passbook दिया है तो other book is cash book, balance as per cash book दिया है तो अदर बुक इज पासबुक। तो यहाँ पे बैलेंस एज पर पासबुक दिया है तो that means we are going to end up with balance as per cash book. अभी आपको ये ध्यान रखना है कि जो चीजें अदर बुक के बैलेंस को इंक्रीज करेगी उसे हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अदर बुक के बैलेंस को अगर कोई चीजें इंक्रीज करेगी तो उसे हम ऐड करेंगे, और जो चीजें उसके बैलेंस को कम दिखाएगा उसे हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। अभी यहाँ पे अदर बुक कौन सा है, सी बैलेंस एज पर पासबुक दिया है तो other book is cash book. तो जिसके कारण कैश बुक का बैलेंस बढ़ा हुआ दिखेगा, कैश बुक का बैलेंस जो चीजें, अ, की वजह से, जो ट्रांजैक्शन की वजह से कैश बुक का बैलेंस, कैश बुक जो है वो बिजनेसमैन मेंटेन करता है, राइट। ज-, अ, जो हमने मेंटेन, जो टू कॉलम कैश बुक में जो हमने मेंटेन किया है, चेक आया रिकॉर्ड हो गया, चेक दिया आपने तुरंत रिकॉर्ड किया है, राइट। तो कैश बुक बैलेंस, कैश बुक जो है वो कौन मेंटेन करता है, बिजनेसमैन मेंटेन कर रहा है। तो यहाँ पे बैलेंस एज पर पासबुक दिया है तो अदर बुक क्या है, कैश बुक। तो जो चीजें कैश बुक के बैलेंस को इंक्रीज करेगी हम उसे क्या करेंगे, ऐड करेंगे, एंड जो कैश बुक के बैलेंस को डिक्रीज करेगी उसे हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। जो चीजें अदर बुक के बैलेंस को इंक्रीज उसे ऐड करना है, जो चीजें अदर बुक के बैलेंस को कम दिखा रही है उसे हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। ओके, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। सी बैलेंस एज पर पासबुक दिया है, तो अगर बैलेंस एज पर पासबुक दिया है तो we are going to end up with balance as per cash book, first thing. Secondly, जो चीजें अदर बुक के बैलेंस को बढ़ा रही है उसे हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड लिख देती हूँ। जो चीजें अदर बुक के बैलेंस को कम दिखाएगी उसे हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे अदर बुक कौन सा है, कैश बुक है। अभी जो पहला वाला ट्रांजेक्शन है, cheque paid into bank, cheque bank में पे हुआ है मतलब डिपॉजिट हुआ है। चेक को हम पे कर रहे हैं बैंक में, इसका मतलब क्या है, चेक डिपॉजिट कर रहे हैं। Cheque deposited into bank but not credited before thirty first August amounted to twenty four thousand five hundred. Cheque bank में डिपॉजिट हुआ है, राइट, चेक डिपॉजिट हुआ है। सी अभी बैंक पे इसका क्या इफेक्ट पड़ रहा है वो हम नहीं देखेंगे। कैश बुक जो अदर बुक है उस पर इसका क्या इफेक्ट पड़ रहा है। चेक डिपॉजिटेड मतलब अगर मुझे कोई चेक मिलेगा तो मैं क्या करूँगी, मुझे कोई चेक मिलेगा, मुझे मेरे कस्टमर ने चेक दिया है तो आई, मैं जैसे ही मुझे चेक मिलेगा I am going to record in my book. Cheque मिलते ही मैं क्या करूँगी, अपने बुक में रिकॉर्ड करूँगी।
देन वो चेक मैं लेके जाके बैंक में डिपॉजिट कर दूंगी। अभी चेक जो है वो क्लियर होने में दो दिन का टाइम लगता है, बट मेरा कैश बुक का बैलेंस जो है चेक की वजह से क्या हुआ है, बढ़ा है। बढ़ा कैसे है? द मोमेंट मेरे कस्टमर ने मुझे चेक दिया है, मैंने उसको क्या कर दिया है, मैंने उसे अपने बुक में रिकॉर्ड कर दिया है। तो इसकी वजह से मेरा बुक का बैलेंस क्या दिख रहा है, ज्यादा दिख रहा है। तो जो अदर बुक के बैलेंस को इंक्रीज करेंगे उसे हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो पहला वाला क्या होगा, ऐड होगा। अभी यहाँ पे अदर बुक कौन सा है, कैश बुक। तो चेक डिपॉजिटेड मतलब जब मुझे चेक मिलेगा, मुझे कोई कस्टमर चेक देगा तब तो मैं उसे डिपॉजिट करूंगी। कस्टमर ने मुझे चेक दिया, मेरा बैलेंस बढ़ गया, तो इसकी वजह से कैश बुक का बैलेंस क्या हो रहा है, ज्यादा दिख रहा है, तो इसे मैं क्या करूंगी, ऐड करूंगी। पहला है cheque deposited into bank but not credited, amount है 24,500। ओके, अभी नेक्स्ट वाला है, नेक्स्ट जो है direct deposit by customer through NEFT 33,000 recorded in passbook only. Customer ने डायरेक्टली बैंक में पैसा भर दिया है, बैंक का बैलेंस बढ़ गया है, बट अभी तक कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं हुआ है, बिकॉज जब आपको पता चलेगा तब आप रिकॉर्ड करोगे। तो इसकी वजह से कैश बुक का बैलेंस, सिर्फ हमें क्या करना है, कैश बुक का बैलेंस देखना है। तो बैंक, अ, कस्टमर ने डायरेक्टली बैंक में डिपॉजिट किया है, तो इससे बैंक का बैलेंस तो बढ़ा है, बट कैश बुक का बैलेंस अभी भी नहीं बढ़ा है, तो इसको हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। इसकी वजह से कैश बुक का बैलेंस क्या हो रहा है, कम दिख रहा है, तो इसे हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। Direct deposit by customer through NEFT, amount है 33,000। ओके, हो गया। सी पहला है चेक डिपॉजिटेड इनटू बैंक, इससे कैश बुक का बैलेंस बढ़ा हुआ दिख रहा है, बिकॉज जैसे ही चेक मुझे मिलेगा, कोई कस्टमर, चेक मिलना मतलब क्या है, चेक मिलना मतलब चेक रिसीव करना, कोई कस्टमर ने आपको पेमेंट किया, कस्टमर ने आपको पेमेंट किया है, तब जाके वो चेक आप क्या करोगे, डिपॉजिट करोगे। तो चेक मिलते ही मेरा बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो चेक डिपॉजिटेड जो है उसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अभी जो दूसरा है, कस्टमर ने डायरेक्टली बैंक में पैसा पे कर दिया है, बैंक का बैलेंस तो शूटअप हुआ है, बट आपका बैलेंस अभी भी वही है। तो यहाँ पे अदर बुक क्या है, कैश बुक है, इसकी वजह से कैश बुक का बैलेंस क्या हो रहा है, कम दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसे लेस करेंगे। Next third, थर्ड है cheque issued were presented for payment on fifth September amounted to thirty eight thousand eight hundred. Cheque issued, see अभी इसका चेक इशू का कैश बुक पे इफेक्ट क्या होगा, जैसे ही आपने अपने सप्लायर को चेक इशू किया, चेक इशू किया मतलब चेक आपने दे दिया, तो जैसे ही चेक दिया है वैसे ही मैंने मेरे बुक में रिकॉर्ड कर दिया है, तो मेरा बैलेंस क्या हो गया है, कम हो गया है, राइट। तो यहाँ पे अदर बुक क्या है, कैश बुक है, कैश बुक का बैलेंस इसकी वजह से क्या हो गया है, कम दिख रहा है। जैसे ही आपने सप्लायर को चेक दिया, अगर मुझे पेमेंट करना है तो कैश की जगह मैंने क्या किया है, चेक दिया है, तो जब मैं चेक दूँगी तो मैं क्या करूँगी, कैश बुक में रिकॉर्ड करूँगी, तो मेरा बैलेंस इसकी वजह से क्या हो गया है, कम हो गया है। जब वो कस्टमर, जब वो जो सप्लायर है वो चेक लेके अपने बैंक में जाएगा, बैंक में प्रेजेंट करेगा, एक दो दिन का टाइम होके जब बैंक से पैसा कटेगा तब जाके दोनों का बैलेंस क्या होगा, सेम हो जाएगा। लेकिन सबसे पहले क्या होगा, कैश बुक का बैलेंस कम होगा, तो इसको, इसको हम क्या करेंगे, इसको लेस करेंगे। Cheque issued but not presented for payment, amount है thirty eight thousand eight hundred. Okay, अभी next, a bill receivable for fifteen thousand discounted with bank was dishonored. Intimation of the same was received only on third September. See, आपको एक बिल रिसीवेबल मिलने वाला था, मतलब आपके कस्टमर ने, आपके जो, आपका जो कस्टमर है उसने आपको पैसे की जगह पे एक बिल दिया था, बिल रिसीवेबल, बट आपको इंस्टेंटली पैसे की जरूरत थी तो आपने बैंक से क्या कर लिया, वो बिल को डिस्काउंट कर लिया। अब वो बिल जो है डिसऑनर हो गया, डिसऑनर हो गया मतलब कस्टमर ने बैंक में पैसा नहीं दिया है। तो ये इंफॉर्मेशन बैंक में आ गई है, बैंक का बैलेंस कम, अ, अ, ये इंफॉर्मेशन बैंक में आ गई है, बट ये इंफॉर्मेशन अभी तक आपके पास नहीं आई है, तो इसकी वजह से आपका बैलेंस अभी भी इंक्रीज है, कैश बुक का बैलेंस अभी भी ज़्यादा है। ये इंफॉर्मेशन आपके आते ही आप क्या करोगे, आप, अ, बैंक बि-, अ, बिल डिसऑनर, डिसऑनर का आप क्या करोगे, अ, बिल डिसऑनर का जो ट्रांजेक्शन है वो करोगे, इससे आपका जो बैलेंस है वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पे कैसा है कि अभी तक इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं आई है, इसके वजह से जो कैश बुक है उसका बैलेंस ज़्यादा दिख रहा है। तो जो चीज़ें कैश बुक का बैलेंस, बिकॉज कैश बुक यहाँ पे क्या है, अदर बुक है, जो चीज़ें अदर बुक के बैलेंस को ज़्यादा दिखाएगी उसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो बिल डिसऑनर हुआ है, इन्फॉर्मेशन आपको नहीं है, तो इससे कैश बुक का बैलेंस ज़्यादा दिख रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे।
Bill dishonoured, amount है 15,000। ओके, अभी नेक्स्ट है passbook credit side was overcast 2000। Passbook का बैलेंस जो है वो ओवरकास्ट किया है, ओवरकास्ट मतलब ज़्यादा दिख रहा है, तो अगर ओवरकास्ट मतलब टू, टू थाउजेंड रुपीज़ पासबुक का जो बैलेंस है वो ज़्यादा दिख रहा है, पासबुक का बैलेंस ज़्यादा दिख रहा है, इसका मतलब क्या है, कैश बुक बैलेंस कम दिख रहा है। तो जो चीज़ें कैश बुक के बैलेंस को कम दिखाएगी उसे हम क्या करेंगे, लेस करेंगे। तो यहाँ पे ओवरकास्ट अमाउंट है टू थाउजेंड रुपीज़। अभी नेक्स्ट है, लास्ट वन है, bank debited 400 for bank charges in passbook was not recorded in cash book. Bank ने चार्जेस डेबिट किया है, बैंक से 400 रुपया डायरेक्टली कट हो गया है, बट अभी तक बिजनेस में अभी तक ये इन्फॉर्मेशन हमारे तक नहीं आई है, तो हमने उसको हमारे बुक में रिकॉर्ड नहीं किया है। तो इससे कैश बुक का बैलेंस क्या हुआ है, ज़्यादा दिख रहा है, बैंक से कट गया है बट अभी तक हमने डिडक्ट नहीं किया है बिकॉज हमको इन्फॉर्मेशन नहीं आया है। तो कैश बुक का बैलेंस इसकी वजह से क्या हुआ है, ज़्यादा दिख रहा है। कितना रुपये, कितना रुपये ज़्यादा दिख रहा है, 400। तो जो चीज़ें कैश बुक के बैलेंस को ज़्यादा दिखाएगी उसे हम ऐड करेंगे, जो उसको कम दिखाएगा उसे लेस करेंगे। तो ये 400 रुपये की वजह से कैश बुक का बैलेंस क्या हो रहा है, ज़्यादा दिख रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अमाउंट है 400 रुपीज़। सी अब क्या करना है, सी अभी, अ, दोनों मतलब अभी ये कंप्लीट हो गया है, अभी सिर्फ इसका बैलेंस करना है, टोटल करना है, टोटल करना है, जिसको ऐड करना है उसका टोटल है, इसका टोटल है seven three seventy three thousand five hundred.
Seventy three thousand five hundred. तो अभी जो जिसे ऐड करना है उसको हमें क्या करना है, सी हमने ऐड का अलग बनाया है, लेस का बनाया है, राइट। फॉर्मेट में, अ, स्टार्टिंग में जो है ऐड का कॉलम है, नीचे जो है लेस का कॉलम है। तो ऐड जो है, ऐड क्या करना है, ऐड करके इसका बैलेंस, अ, सी पहले इन सबको ऐड करना है, टोटल करना है इसका। इसका टोटल है thirty nine thousand nine hundred, thirty nine thousand nine hundred. अब इसे क्या करना है, इसे ऐड करना है किसमें, बैलेंस में, स्टार्टिंग बैलेंस में। Thirty nine thousand nine hundred plus thirty three thousand six hundred, तो आपका टोटल आता है यहाँ पे seventy three thousand five hundred. अब जिसको लेस किया है इसका बैलेंस करना है, इसका टोटल करना है, इसका टोटल है seventy three thousand eight hundred. Okay, seventy three thousand eight hundred. अभी आप देखोगे ऊपर का जो टोटल है वो क्या है seventy three thousand five hundred, और जो नीचे टोटल दिया है seventy three thousand eight hundred, ये क्या है, हैवी है। तो आपका जो आंसर आएगा थ्री हंड्रेड, ये नेगेटिव में आ रहा है, राइट। तो ये क्या है, सी जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था बैलेंस एज पर पासबुक शुरू होगा तो एंड कैसे होगा, बैलेंस एज पर कैशबुक से एंड होगा। तो यहाँ का जो बैलेंस है वो नेगेटिव आ रहा है, मैंने ब्रैकेट सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशन के लिए डाला है, ऐसा इसको शो नहीं करना है। तो थ्री हंड्रेड जो है ये क्या है, नेगेटिव में है, तो overdraft balance as per cash book आपको लिखना है। क्या लिखना है, overdraft balance as per cash book. Okay, तो ये हमारा जो समय है कंप्लीट हुआ है। स्टार्ट हमें क्या करना है, स्टार्ट हमें बैलेंस एज पर पासबुक से स्टार्ट करना है and we will end up with balance as per cash book. अभी मैंने ऐड लिखा है तो ज-, ये स-, ये इन सब चीजों को क्या करना है, बैलेंस में ऐड करना है। स्टार्टिंग बैलेंस जो है उसमें ऐड करना है, देन जो लेस लिखा है उसको टोटल करके उसमें से लेस करना है। तो thirty three thousand six hundred, अ, thirty three thousand six hundred और thirty nine thousand nine hundred मैंने क्या किया है, इससे मैंने ऐड किया है, तो आपका बैलेंस कितना हो गया seventy three thousand five hundred. Then इसे आपको क्या करना है, लेस करना है। सी ये जो साइन है ये मैंने सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशन के लिए डाला है, फॉर्मेट में ऐसा कोई साइन नहीं डालना है। तो बैलेंस में, अ, जो ऐड करना है उसे ऐड करने के बाद लास्ट जो है उसको क्या करना है, लेस करना है। तो आपका जो ये बी आर एस स्टेटमेंट जो है ये रेडी हो जाएगा। तो ये हमारा सम जो है कंप्लीट होता है। एंड नेक्स्ट टाइम हम लोग बैलेंस एज पर पासबुक का सम देखा है, नेक्स्ट टाइम हम बैलेंस एज पर कैशबुक का सम देखेंगे। Okay, thank you.